नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CLIS यानी कि certificate in library science course के बारे में। छः महीने का सर्टिफिकेट कोर्स है और अगर आप लाइब्रेरी के सेंस में यानी कि लाइब्रेरियन बनना चाहते हैं या लाइब्रेरियन है कहीं और फिर अपनी योग्यता को और विस्तार करना चाहते हैं तो उसके लिए CLIS एक काफ़ी अच्छा कोर्स है। सिर्फ छः महीने का कोर्स है और उससे आपको IGNOU की तरफ से, जो कि एक सरकारी यूनिवर्सिटी है, उससे सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो आज की वीडियो में हम उसके बारे में ही बात करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy लेकर आया एक स्पेशल ऑफर अनलॉक 20, जो कि 30 जनवरी 2022 और 31 जनवरी 2022 तक वैलिड है। इसमें आपको इसका कैसे इस्तेमाल करना है, मेरे कोड PC2021 का आप इस्तेमाल कीजिए और आपको मिलेगा 20% डिस्काउंट Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पर, प्लस क्रेडिट पॉइंट्स के द्वारा आपको 10% का और डिस्काउंट मिलेगा, यानी कि टोटल आपको 30%, 30% का डिस्काउंट मिलेगा Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पर 30 जनवरी और 31 जनवरी 2022 को। क्या करना है आपको, PC2021 जो कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है मैंने, PC2021 code का आप इस्तेमाल कीजिए और आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा 30 जनवरी और 31 जनवरी को। जमा क्रेडिट पॉइंट्स का इस्तेमाल करके आपको 10% का और डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी कि टोटल डिस्काउंट कितना मिल गया आपको, 30% का डिस्काउंट मिल गया Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर। तो तुरंत ही 30 जनवरी 2022 और 31 जनवरी 2022 को आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और उस समय आप PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए। PC2021 code का आप इस्तेमाल कीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को खोलिए तुरंत और तुरंत उस पर क्लिक कीजिए Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पर, और जब आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे और उसमें कोड पूछा जाएगा तो PC2021 code का आप इस्तेमाल कीजिए, वहां पर 20% डिस्काउंट आपको तुरंत मिल जाएगा और उसके बाद क्रेडिट पॉइंट का इस्तेमाल करके आपको 10% का डिस्काउंट और मिल जाएगा। टोटल 30% का डिस्काउंट मिल जाएगा आपको Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पर। ये ऑफर सिर्फ 30 जनवरी 2022 और 31 जनवरी 2022 तक। तो आप इसे देख पा रहे हैं, certificate in library and information science CLIS। The program is meant to sensitive library and information professionals at grass root level, यानी कि जो ज़मीन से जुड़े हुए छोटी-छोटी लाइब्रेरीज हैं, चाहे वो रूरल बैकग्राउंड की ही लाइब्रेरीज हो, तो वहाँ पर इस तरीके की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना कि वहाँ पर जो लाइब्रेरियन है, वहाँ पर आप अगर लाइब्रेरियन पहले से हैं तब भी आपको और ज़्यादा इसके बारे में समझ हो जाए, और अगर आप नहीं हैं लाइब्रेरियन लेकिन बनना चाहते हैं तो उससे आपको इस सर्टिफिकेट से आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। ELIGIBILITY की अगर हम बात करें इसमें तो सिर्फ 12+2 है, यानी कि ट्वेल्थ क्लास अगर आपने पास की है, चाहे वो कितने ही नंबर से पास की हो, किसी भी स्ट्रीम में पास की हो, आर्ट्स में पास की हो, कॉमर्स में पास, पास की हो, या फिर आपने साइंस में पास की हो, तो ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए और आप इसके लिए एलिजिबल हैं इस सर्टिफिकेट कोर्स को करने के लिए।
मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन की बात करें तो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो इंग्लिश है, लेकिन आप जो आपके असाइनमेंट होंगे इग्नू में, आप जानते हैं कि इग्नू में एक असाइनमेंट होता है जिसका थर्टी परसेंट होता है और फिर थ्योरी एग्जाम होता है जो कि सेवेंटी परसेंट का होता है। तो आप अपने असाइनमेंट्स और एग्जाम दोनों के दोनों हिंदी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप हिंदी में ज़्यादा अच्छी तरीके से इसको लिख सकते हैं तो हिंदी में भी आप इनको लिख सकते हैं। ड्यूरेशन की बात करें तो छः महीने की ड्यूरेशन है, छः महीने का ये सर्टिफिकेट कोर्स है, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपको दो साल तक का दिया जा सकता है। यानी कि मान लीजिए कि छः महीने के अंदर आप किसी SUBJECT को इसमें पास नहीं कर पाए तो आगे भी आपको मौका मिलेगा और दो साल के अंदर आपको इसको कोर्स को कंप्लीट करने का मौका दिया जाता है। ऑफर्ड इन बहुत जनवरी एंड जुलाई साइकिल, जनवरी और जुलाई दोनों साइकिल में इसमें एडमिशन करवाया जाता है। यानी कि जनवरी में भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं और जुलाई के अंदर भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। फीस की बात करें तो तीन हज़ार रुपये है पूरे प्रोग्राम की, लेकिन फीस जो है वो आगे पीछे होती रहती है, यानी कि हर छः महीने में एक साल में फीस रिवाइज होती रहती है। तो फाइनल फीस इसमें जो होती है वो एट द टाइम जब आप एडमिशन ले रहे हो तो उस समय जो फीस होगी वो होगी। उसके साथ एग्ज़ाम फॉर्म जब आप भरते हैं एग्ज़ाम देने के लिए तो उस समय टू हंड्रेड रुपीज़ पर SUBJECT देना होता है, वो इसके अंदर इंक्लूडेड नहीं है। उसके बाद बात करें तो B L I one one, one two, one three और वन फोर ये SUBJECT हैं जो कि आपको इसमें पढ़ने पड़ते हैं। इसके साथ मैं आपको एक चीज़ और बताऊं तो certificate in library and information science के साथ साथ इग्नू बी एल आई एस और एम एल आई एस भी करवाता है। बी एल आई एस यानी कि bachelor in library and information science यानी कि बैचलर डिग्री भी देता है, और एम एल आई एस यानी कि master in library and information science यानी कि एम एल आई एस मास्टर की डिग्री भी देता है। तो जो भी आपका मन हो, जिस तरीके से आपको जितना आपके पास समय है उस हिसाब से आप देख सकते हैं कि छः महीने का सर्टिफिकेट कोर्स आपके लिए बढ़िया रहेगा, या तीन साल का आपका बैचलर डिग्री आपके लिए बढ़िया है, या फिर दो साल का बी एल आई एस करने के बाद आप चाहें तो मास्टर डिग्री का भी एम एल आई एस कर सकते हैं। तो आपके ऊपर है, काफ़ी अच्छा कोर्स है, अगर आप करना चाहते हैं तो इसमें ज़रूर आप अपॉर्चुनिटी तलाश सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।